नमस्कार दोस्तों, स्वागत है नई वीडियो में। तो अभी हम पढ़ रहे हैं साइंस, आगे भी आपको बैक टू बैक वीडियो मिलते रहेंगे, तो अंत तक बने रहिएगा। हम मिक्स क्वेश्चंस आपके लिए करा रहे हैं, एमसीक्यू, वन लाइनर, सभी क्वेश्चन मिक्स रहेंगे, जिससे आपका मन भी लगा रहे और क्वेश्चन बनते भी रहे। तो चलिए अब नया वीडियो हम शुरू करेंगे। तो अभी जो अभी अभी क्लास में आए हैं, जिन्होंने अभी वीडियो ओपन किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर ले, क्योंकि आपके लिए क्लास हमेशा मिलती रहेगी, वीडियो हमेशा मिलते रहेंगे। सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, चलिए वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि आपका सहयोग हमारे लिए आवश्यक है। तो लाइक के माध्यम से ही आपको सहयोग करना है, तो लाइक करते जाइए और अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न है, डार्क मेटल पार्टिकल को प्रक्षेपित करने के लिए किस देश ने डी ए एम पी उपग्रह का प्रक्षेपण किया है? तो अंतरिक्ष में जो डार्क मेटल पार्टिकल उपस्थित हैं उनके बारे में जानकारी एकत्रित करने के लिए ये डी ए एम पी ई उपग्रह चीन ने प्रक्षेपित किया है। इनमें से किस स्थान पर ईल की नई प्रजाति जिम्नोथोरेक्स मिश्रई की खोज की गई है? तो ईल मछली की एक प्रजाति है और इसकी एक नई प्रजाति जिसका नाम है जिम्नोथोरेक्स मिश्रई, इसकी खोज मेदिनीपुर में हुई है। हाल ही में वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में सबसे चमकीली आकाशगंगा की खोज की है और उसे क्या नाम दिया है? तो वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में सबसे चमकीली आकाशगंगा की खोज की है, उसे रोनाल्डो सी आर सेवन नाम दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस संस्थान को पवित्र तुलसी के जीनोम अनुक्रमण के साथ शामिल किया गया है? तो C S I R C I M A P संस्थान को तुलसी के जीनोम अनुक्रमण के साथ में शामिल किया गया है। इनमें से मणिपुर में खोजी गई कैटफिश की नई प्रजाति का नाम क्या है? तो मणिपुर में खोजी गई कैटफिश की नई प्रजाति है ग्लिप्टोथोरेक्स सेनापेटिएंसिस। ग्लिप्सो, ग्लिप्टोथोरेक्स सेनापेटिएंसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तत्व की एक नई अवस्था जिसका नाम है जैन टेल, टेलर मेटल, इसकी खोज हुई है। कौन से वैज्ञानिकों ने इसकी खोज की है? तो तत्व की एक नई अवस्था है जैन टेलर मेटल, जापानी वैज्ञानिकों ने इसकी खोज की है। मानव में वृक्क का, वृक्क एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है? तो मानव में जो किडनी है, वृक्क है, उत्सर्जन तंत्र का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में सांस वर्णक कौन सा है? तो हीमोग्लोबिन मानव में श्वास वर्णक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर एक तरल माध्यम होता है जिसे हम क्या कहते हैं? तो रुधिर में एक तरल माध्यम होता है जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी कोशिकाएँ जो पूरे शरीर में भ्रमण करती हैं और रक्त स्राव के स्थान पर रुधिर का थक्का बनाकर उसका मार्ग रोक देती है? तो प्लेटलेट्स वो कोशिकाएँ हैं जो पूरे शरीर में भ्रमण करती हैं और रक्त स्राव के स्थान पर रुधिर का थक्का बनाकर उसका मार्ग रोक देती है।
कुछ कोशिकाओं में हरे रंग के बिंदु दिखाई देते हैं, ये हरे बिंदु कोशिकांग है जिन्हें हम क्या कहते हैं? तो कुछ कोशिकाओं में हरे रंग के बिंदु दिखाई देते हैं और ये बिंदु कोशिकांग क्लोरोप्लास्ट कहलाएंगे। लसिका किसका वहन करती है? तो लसिका वसा का वहन करती है। पादपों में जाइलम का काम क्या होता है? तो पादपों में जाइलम जल वहन यानी कि जल को ले जाने का काम करता है। क्षुद्रांत के आंतरिक अस्तर पर अनेक उंगली जैसी प्रवर्ध होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं? तो छोटी आंत के आंतरिक हिस्से में उंगली जैसे अनेक प्रवर्ध होते हैं जिन्हें हम दीर्घरोम कहते हैं। कौन सा हार्मोन जो प्ररोहों के अग्रभाग में संश्लेषित होता है तथा कोशिकाओं की वृद्धि में सहायक होता है क्या कहलाता है? तो प्ररोह के अग्रभाग में ऑक्सिन संश्लेषित होता है और कोशिकाओं की वृद्धि में सहायक होता है। जिब्रेलिन क्या है? तो जिब्रेलिन एक प्रकार का हार्मोन है। पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन को क्या कहते हैं? तो पीयूष ग्रंथि से स्रावित होने वाले हार्मोन वृद्धि हार्मोन कहलाते हैं। इनमें से साम्यावस्था का नियम किसने दिया था? तो हॉडी वीनबर्ग ने साम्यावस्था का नियम दिया था। भूमि पर तेजी से दौड़ने के लिए जीवधारियों में क्या परिवर्तन हुआ है? तो आकार का परिवर्तन यानी कि आकारिक अनुकूलन हुआ है भूमि पर तेजी से दौड़ने के लिए जीवधारियों में। प्राणी में त्वचा आर्द्रग्राही अनुकूलन क्या कहलाता है? तो मरु अनुकूलन प्राणियों में त्वचा आर्द्रग्राही अनुकूलन कहलाता है। स्फुरदीप्त अंग किसमें पाए जाते हैं जो तुरंत ही रिस्पॉन्स देते हैं? तो स्फुरदीप्त अंग समुद्री जीवों में पाए जाते हैं स्फुरदीप्त अंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका शुद्धिकरण ऊर्ध्वपातन विधि से किया जाता है? तो नेफ्थलीन का शुद्धिकरण ऊर्ध्वपातन विधि से किया जाता है। कोशिका का सबसे पहले पता किसने लगाया था? तो रॉबर्ट हुक ने कोशिका का सबसे पहले पता लगाया था। सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनती है, यह मत किसने रखा था? तो सभी कोशिकाएं पूर्ववर्ती कोशिकाओं से बनती है, विर्चो नामक वैज्ञानिकों ने, वैज्ञानिक ने यह मत रखा था। कोशिकाएं निम्न में से किससे मिलकर बनती है? तो कोशिकाएं प्लाज्मा झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य से मिलकर बनती है। ऐसे जीव जिनकी कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है उसे हम क्या कहते हैं? तो ऐसे जीव जिनकी कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है वो प्रोकैरियोटिक जीव कहलाते हैं। ऊतक क्या है? तो ऊतक कोशिकाओं का एक समूह होता है। कोशिकाओं की कुछ परतें ऊतक के आधारीय पैकिंग का निर्माण करती है, इन्हें क्या कहते हैं? तो कोशिकाओं की कुछ परतें ऊतक के आधारीय पैकिंग का निर्माण करती है, इन्हें पैरेन्काइमा कहा जाता है। कौन सा ऊतक पौधों को कठोर और मजबूत बनाता है? तो स्क्लेरेन्काइमा ऊतक जो है पौधों को कठोर और मजबूत बनाता है। कोशिकाओं की कौन सी परत का कार्य जल की हानि कम करके पादपों की रक्षा करना होता है? तो एपिडर्मिस परत का काम जल की हानि कम करके पादपों की रक्षा करना होता है। दोस्तों प्लीज शेयर जरूर करते जाएं और लाइक जरूर करते जाइएगा।
सुबेरिन क्या है? तो सुबेरिन एक प्रकार से रसायन है। जीवों के वर्गीकरण के लिए सर्वाधिक मूलभूत लक्षण क्या हो सकता है? तो जीवों के वर्गीकरण के लिए सर्वाधिक मूलभूत लक्षण उनकी कोशिका की रचना, संरचना होती है। किस आधार पर जंतुओं और वनस्पतियों को एक दूसरे से विभिन्न वर्ग में रखा जाता है? तो स्वयं भोजन बनाने की क्षमता को लेकर जंतुओं और वनस्पतियों को एक दूसरे से भिन्न वर्ग में रखा जाता है। कौन से विषमपोषी यूकैरियोटिक जीव जो पोषण के लिए सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर रहते हैं तथा उन्हें मृत जीवी कहा जाता है? तो फंजाई तथा कवक विषमपोषी यूकैरियोटिक जीव होते हैं जो सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर रहते हैं तथा उन्हें मृत जीवी कहा जाता है। वायरस होने वाला, वायरस से होने वाला सामान्य रोग क्या है? तो इन्फ्लुएंजा, डेंगू बुखार, एड्स, खांसी जुकाम वायरस से होने वाला सामान्य रोग है। बैक्टीरिया जनित रोग कौन सा होगा? तो हैजा रोग, क्षय रोग, एंथ्रेक्स, टाइफाइड बुखार, ये सभी बैक्टीरिया जनित रोग है। यकृत में संपन्न ग्लूकोनियोजेनेसिस प्रक्रिया हेतु आवश्यक हार्मोन कौन सा है? तो यकृत में संपन्न होने वाली ग्लूकोनियोजेनेसिस प्रक्रिया हेतु ग्लूकेगोन नामक हार्मोन की आवश्यकता होती है। इनमें से संकटकालीन हार्मोन किसे कहेंगे? तो एड्रेनालिन को हार्मोन जो है, एड्रेनालिन हार्मोन संकटकालीन हार्मोन कहा जाएगा। संकट के समय ये एक्टिव होता है। ग्वाइटर रोग किस खनिज तत्व से संबंधित है? तो ग्वाइटर रोग आयोडीन से संबंधित है। शारीरिक संतुलन बनाने में सहायक संवेदी अंग कौन सा है? तो शारीरिक संतुलन बनाने में सहायक संवेदी अंग हमारे कान होते हैं। शरीर में लिम्फोसाइट कोशिकाओं के बनने से संबंधित ग्रंथि कौन सी है? तो थाइमस ग्रंथि शरीर में लिम्फोसाइट कोशिकाओं के बनने से संबंधित ग्रंथि है। मेंडल मूलतः किस विषय के विशेषज्ञ थे? तो मेंडल, मेंडल जो है, मेंडल वैज्ञानिक, ये मूलतः दर्शन शास्त्र से संबंधित विषय के विशेषज्ञ थे। मेंडल ने अपने प्रयोगों को Brunn society of natural history की वार्षिकी में किस सन में प्रकाशित किया था? तो मेंडल ने अपने प्रयोगों को Brunn society of natural history की वार्षिकी में 1866 में प्रकाशित किया था। निम्न में से मेंडल के कार्यों की पुनर्खोज किसने की थी? तो मेंडल के कार्यों की पुनर्खोज ह्यूगो डिव्रीज, कॉरेंस और शेरमेक वैज्ञानिकों ने की थी मिलकर। जेनेटिक्स शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो वॉटसन ने जेनेटिक्स शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्तिकाग्र के परिपक्व होने से पहले उस पुष्प से पुंकेसर को हटा देना क्या कहलाता है? तो वर्तिकाग्र के परिपक्व होने से पहले पुष्प से पुंकेसर को हटा देना विपुंसन कहलाता है। अनुवांशिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो अनुवांशिकी शब्द सर्वप्रथम प्रयोग वॉटसन ने किया था। जब दो शुद्ध विपरीत गुणों वाले पौधों को संकरित कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी में निम्न में से किसके गुण प्रदर्शित होते हैं? तो जो भी प्रभावी होगा, जो उन दोनों में से प्रभावी होगा, तो प्रभावी लक्षण वाले पौधे के गुण प्रदर्शित होंगे। जीवन की उत्पत्ति के आधुनिक सिद्धांत को किसने दिया था? तो जीवन की उत्पत्ति के आधुनिक सिद्धांत को ए आई ओपेरिन ने दिया था।
ओलाइगोसीन काल में कौन से प्रकार के घोड़े का विकास हुआ था? तो मीसोहिप्पस प्रकार के घोड़े का विकास ओलाइगोसीन काल में हुआ था। उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत किसने दिया था? तो लेमार्क ने उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत दिया था। जनन द्रव्य सिद्धांत किसने दिया था? तो बीजमान नामक वैज्ञानिक ने जनन द्रव्य सिद्धांत दिया था। ब्रह्मांड का अध्ययन किस विषय से संबंधित है? तो कॉस्मोलॉजी में ब्रह्मांड का अध्ययन करते हैं। वैज्ञानिकों के मत के अनुसार जीवन का सर्वप्रथम उद्भव किसमें हुआ था? तो वैज्ञानिकों के मत के अनुसार जीवन का सबसे पहले उद्भव समुद्र में हुआ था। मानवों में लगभग कितने अवशेषी अंग होते हैं? तो मानवों में सौ अलग-अलग प्रकार के अवशेषी अंग होते हैं। मृत जीवों के चट्टानों में बदल जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो पेट्रीफैक्शन मृत जीवों के चट्टानों में बदल जाने की प्रक्रिया कहलाती है। अंगों का उपयोग में आना या ना आना किसकी विशेषता है? तो लेमार्कवाद की विशेषता है अंगों का उपयोग में आना या ना आना। संवहनी पौधों में कॉर्क क्या होता है? तो संवहनी पौधों में सुरक्षात्मक ऊतक है कॉर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरी जाइलम वाहिनिकाएं कैसी होती हैं? तो दूसरी जाइलम वाहिनिकाएं चौड़ी और छोटी होती हैं। निम्न में से कौन सी पेशी ऐच्छिक पेशी है? तो कंकाली पेशी ऐच्छिक पेशी का उदाहरण है। अस्थि, उपास्थि, टेंडन और रुधिर ये सब क्या है? तो अस्थि, उपास्थि, टेंडन और रुधिर ये संयोजी ऊतक के उदाहरण है। चिकनी पेशियां कहां पर पाई जाती हैं? तो आंतरिक अंगों की दीवारों पर चिकनी पेशियां पाई जाती हैं। रेखित पेशियां कैसी पेशियां होती हैं? तो रेखित पेशियां ऐच्छिक पेशियां होती हैं। भुजाओं और पा, पादों में पाई जाने वाली पेशी कौन सी होती है? तो हमारे हाथ और पैर में पाई जाने वाली पेशी कंकालीय पेशी है। तो दोस्तों ये था आज का इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन और आगे आपका वीडियो जारी रहेगा, वीडियो आपका दूसरा चालू होगा, बने रहिए, अंत तक देखिए, सीरीज कवर करिए, अपने दोस्तों को शेयर करके बुलाइए और अभी तक जिसने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चलिए दूसरा वीडियो शुरू करते हैं।